पिश्व भर में लोगों से कहना चाहता हूँ, कम, मेक इन इनिया! कि दिल्ली राष्ट्य राजदानी राज्यक्षेत्र सासन अधिनियम 1991, 1991 के अधिनियमन का और संसोधन करने वाले विदेग पर विचार किया जाईए। मान्य महोदय जब इसको संसद के सामने मेरे साथी नित्यानन जी ने पेस किया तब थोड़ा सोड़ सराबा भी हुआ, कुछ मान्यदर मान्यवर सदस्यों ने मुद्दे उठाए थी। कि ये विदेग जो लेकर आए हैं वो एसे ही सदन चलाओ तो अच्छा लगता है। लाने का अधिकार नहीं है, सम्विदान के तहट संसद की कॉंपिटन्सी पर भी सवाल उठाए गए हैं। और दूसरा, ये मुद्दा उठाया गया, कि ये विदेग जो लेकर मैं इस सदन के सामने उपस्तित हुआ हूं, वो विदेग सुप्रीम कौट के जज्मेंट के भावनाओं के विरुत हूं। मानेवर सबसे पहले मैं यह दोनों चीजों का बहुत डिटेल जवाब देना चाहता हूं, क्योंकि उस वक्त जब मैं खड़ा हुआ, विपक्स का मूड सुनने का नहीं थे, आज कुछ अच्छा वभी मूड दिपता है। तो मानेवर जब तक कॉंपीटन्सी का सवाल है, संग राज्यक्षित्र का प्रसासन संविधान के बाग आठ में उल्रकित प्रावधानों के तहट आता है। अनुच्छे 249 से 242 तक इसकी कारे रिती को संविधान में वर्निट किया गया है। और अनुच्छे 249 के ए ए में विशेश प्रावधान किये गए हैं, जिसके तहट दिल्ली विधानसभा सही एक संग सासित प्रदेश है। तो दिल्ली ना तो पूर्ण राज्य है, ना संग सासित प्रदेश है, ना संग सासित प्रदेश विध एसेमली। क्यूंकि ये राजदानिक शेत्र है, इसको ध्यान में रखते हुए, 239 ए में इसका एक विशेश प्रावधान संभीधान के तहट किया गया है। इसकी डिटेल बात मैं बाद में बताऊंगा, अब कहा कि भारत सरकार को इसके बारे में कानून बनाने का अधिकार नहीं है, ऐसा विशेश कुछ सदस्यों के द्वारा रखा गया। मैं इस सदन का ध्यान अनुच्छे 249 ए ए 3 बी की तरब दिलाना चाहता हूँ। 249 ए ए 3 बी बहुत स्पष्ट है इसके तहट इस संसत को दिल्ली संग राज्यक्षित्र या इसके किसी भी भाग के बारे में उससे संबंदित किसी भी विशय पर कानून बनाने का पूर्ण अधिकार प्राप्त है। इसलिए कुछ सदस्यों ने जिस बात को इंट्रोडिक्षन के वक्त यहां उठाने का प्रयास किया था, मेरा दाई तो बनता है, उस वक्त महुल ठीक नहीं था, तो आज इसका मैं धंग से जवाब दूँ। मानेवर कुछ सदस्यों ने ये भी कहा, हाथ में सुप्रीम कौट के जज्जमेंट रखकर, कि ये सर्वोच अधालत के आदेश के उलंगन करकर इसको लाया गया है। मैं वो सभी सदस्यों को विनंती करना चाहता हूँ, कि आपने सर्वोच अधालत के आदेश का अपने मनपसंद हिस्सा ही पड़ा है। जब सर्वोच अधालत के आदेश को सदन में कोट करते हैं, तो संपून आदेश का अध्यान होना जरूरी है, उसका दूसरा हिस्सा भी पारदर सिता के साथ सदन के सामने रखना चाहिए। खेर, जिन्होंने नहीं रखा, नहीं रखा, मैं रख देता हूँ मानेवर, मैं पश्टता करना चाहता हूँ, कि ये विदेश जो है, इसमें सर्वोच अधालत के नेने को जो उन्होंने रिफर किया है, उसके पेरा 86, पेरा 95 और विशेज करकर पेरा 164 एप की और मैं ध्या आकरसित करना चाहता हूँ, उसमें स्पश्टता से कहा है, कि संसत को 239AA के तहट दिल्ली संग राज्यक्षेत्र के किसी भी विशाई पर कानून बनाने का अधिकार है, ये अधालत ने अपने जज्जमेंट के अंदर बहुत स्पश्ट कर दिया, मानेवर, अब मैं थोड़ एक पर बात करना चाहूंगा, दिल्ली शाषन इसके एक अधियासित प्रुष्ट भूमी है मानेवर, दिल्ली की स्थापना 1911 में अंग्रेजो के शाषन के द्वारा महरली और दिल्ली दो तहसिलों को पंजाब प्रांथ से अलग करकर बनाई गई, 1919 और 1935 में ब्रिटिस सरकार ने चीप कमिशनर प्रोविंस के नोटिफिकिसन किया और दिल्ली को चीप कमिशनर प्रोविंस के तरफ रखा गया, आजादी के बाद पट्टाभी सितारमया समिती ने दिल्ली को राज्यस्तर का दरज्जा देने की सिफारिस की दे, हाला कि जब सिफारिस संविदान सभा के समक्साही, मेरा विपक्स के सदस्यों को विनमरता से अनुरोध है कि इस बात को जरागी गहर से सुनेगा, पट्टाभी सितारमया समिती की सिफारिस, जब सदन के सामने आई, तब पंडिट जवालाल नहरू जी, स्रिमान सरदार पटेल, राजा जी, राजेंद्र प्रसाद और डाक्टर आम्बेरकर जैसे, नेताओं ने इसका विरोध किया, कि ये उचीत नहीं होगा, कि दिल्ली को पूर्ण राजे का दरज्जा दिया जा है, मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, किस-किस ने विरोध किया था, पंडित नहरू ने किया था, सरदार पटेल ने किया था, राजा जी ने किया, राजिंद प्रसाज जी ने किया, और अम्बेरकर जी ने भी इसका विरोध किया था, और उस वक्त, पंडित नहरू जी के एक चर्चा के हिस्से को मैं सदन के सामने रखना चाहता हूँ, दो साल पहले सदन एक समिती, सिता रमया समिती की नियुक्ति की, और अब जब रिपोर्ट आया है, तब दुनिया बदल गई है, भारत बदल गया है, और दिल्ली काफी हद तक बदल गई है, इसलिए दिल्ली में हुए इन परिवर्टों की परवा किये बगर, उस समिती की सिफारिसों को स्विकार नहीं कर सकते, और स्विकार करना वास्तविक्ता से पुरी तर मूँ मोड लेना होगा, एक समय तो नहरू जी ने समविदान सभा के सदस्यों को यहां तक कहा, कि चुकी नई दिल्ली में तीन चोथा इसंपती केंडर सरकार की है, इसलिए तरक संगत यही होगा, कि इसको केंडर के अधीन रखा जाए, बाद में जब अम्बेड करजी ने समापन किया, तब उन्होंने कहा, जहां तक दिल्ली का सवाल है, हमें ऐसा लगता है, कि भारत की राजदानी के रूप में, सायधी किसी स्थानिय प्रसासन को मुक्त अधिकार यहां दिये जा सकते हैं, समयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में, जो राजदानी के ख्षेत्र है, इसकी मिसाल भी उन्होंने वहां दी, और उन्होंने कहा, कि इसके लिए एक अलग व्यवस्ता करनी चाहिए, और समिधान सभा में इस पर जोड़ना चाहिए, फ्यर, मैं इसलिए कहता और कि आप जिस चीज का विरोत कर रहे हैं, यह सिफारीज किसकी थी, यह आपको मालूम होना चाहिए, यह पंडित नहरू की सिफारीज थी, मानेवर, मैं उसके बाद में 1991 में सी स्टेट एक के द्वारा दिली को विदान सभा दी गई, परन्तु 56 में राज्य पुनगठन आयो की सिफारोसो पर दिली की विदान सभा हटा कर उसको संगराज्य गोसित किया गया, लगबक तीन दसक तक ये विवस्ता चलती रही, 87 में सरकारिया कमिटी वनी, जो बाद में बाला कृष्णन कमिटी के रुप में जानी गई, और 1991 में 79 वा संविदान संसोदन किया गय और इसके बाल दिल्डी राजदानी राज्यक्षेत्र सासन अधिनियम 1991 जिसमें मैं आज संसोदन लेकर आया हूँ, इसको इस महान सदन ने पारित किया गया, और वो ही विदेख के अंदर संविदान संसोदन के अंदर 239 एये जिसका मैंने जिक्र किया, उसमें इस संसद को राजदानी ख्यत्र के किसी भी हिस्से के लिए और किसी भी कार्य के लिए कानून बनाने के लिए संपून अधिकार संसत को देने का गान किया गया, मानेवर समस्या कहां से समाप, शुरू हुए, 1993 से वियौस्ता चलिया रही थी, कभी भारतिय जनता पार्टी सट्ता में आ हमारी सरकार थी, तो कभी उपर कॉंग्रेस की सरकार थी, तब नीचे हमारा सासन था, मगर कोई जगड़ा नहीं हुआ सा, सब कुछ ठीक चल रहा था, क्यूंकि किसी की मनसा अधिकार हथ्याने की नई थी सेवा करने की, कॉंग्रेस पार्टी ने भी भाजपा के साथ जगड़ा नहीं किया, और बहुत अच्छे से चल रहा था, कोई डिस्प्यूट नहीं, कोई जगड़ा नहीं, 1915 में स्थिती बडली और यहां एक ऐसे दलकी सरकार आई, जिसका मकसद, मुझे कोई जिजक नहीं है कहने में, जिसका मकसद सेवा करना है ही नहीं, जगड़ा मानने अध्यकजी, अनेक पार्टियों के मुख्यमंत्री रहें, अनेक पार्टियों की मिली जूली सरकार रही, सूद दरूप से सरकार रही, मगर राश्क्र सेवा करने में और जन सेवा करने में किसी भी पार्टी को कोई दिक्कत नहीं आई मैं बाद में बात करूँगा क्या दिक्कत है उसकी भी डिटेल बात करूँगा प्रोब्लेम क्या है प्रोब्लेम ट्रांसपर पोस्टिंग के अधिकार का नहीं है विजिलन्स को कंट्रोल में लेकर बंगला जो बना दिया है इसका सत्य छुपाना है जो ब्रश्टाचार हो रहा है इसका सत्य छुपाना है मान्यवर मान्यवर उसके बाद में पंद्रा में अचानक ही डिल्ली राजे सरकार ने एक विशाय सर्कूलर निकाला जिसमें उन्होंने टांसपर पोस्टिंग के अधिकार अपने हाथ में लिए केंद्र सरकार ने एक notification निकाला उसको High Court में चैलेंज किया गया High Court का फैसला केंद्र सरकार के Pax में आया इसको Supreme Court में चैलेंज कर दिया गया उसमें खंडित जनादेश आया फिर सम्विदान पीट बनी सम्विदान पीट ने कुछ फैसले करकर नीचे फिर से दो ज़जों की बेंच को दिया, उसमें भी सहमती नहीं बन पाई और फिर से समविधान बनी जिसने अभी अभी फैंसला दिया मानेवर वो जो इंटरपीटेशन है, वो इंटरपीटेशन उन्होंने कानूनी और मौरल दुरुष्ट्री से नहीं किया उन्होंने इंटरपीटेशन कानून की स्थितियों का करते हुए ये कहा है कि फिर भी दिल्ली सदेश की संसत को और भारत सरकार को दिल्ली संग राज्य क्षेत्र के लिए हर प्रकार का कानून बनाने का अधिकार है वो अधिकार का उपयोग करकर एक वट हुकम एक नौटिफिकेशन निकाला गया और वो नौटिफिकेशन इसलिए निकालना पड़ा कि संसद उस वक्त काम नहीं करें मतलब संसद बैठी नहीं थी बैठा के चल नहीं है तो नौटिफिकेशन निकला और संसद शत्र के अनुपस्तिती में जो जो नौटिफिकेशन निकला इसको मैं यहां लेकर आया हूँ जो आज सदन के चर्चा के लिए मैंने आप सब के सामने रखा है मेरा सभी पक्स के सदस्यों से विनन्ती है कि चुनाव जितने के लिए किसी समर्थन हासिल करने के लिए किसी पक्स का विधे का समर्थन करना या विरोध करना ऐसी राधनिती नहीं करने चाहिए नय गटबंदन बनाने के अनेक प्रकार होते हैं विधेक और कानून देश के भले के लिए लेकर आते हैं इसका विरोध या इसका समर्थन भी देश के और दिल्ली के भले के लिए करना चाहिए अगर हमारी राधनिती में थोड़ी स्विक्रूति कम है तो सबको मिलाना है दिल्ली का जो होना है वो हो जितना ब्रष्टाचार होना है वो हो मंत्री कुछ भी करे मुख्यमंत्री करोडों के बंगले बनाए मगर हम विपक्स में रहते हुए समर्थन करेंगे क्योंकि हमें गटवंदन बनाना है इस तरह से नहीं सोचना चाहिए मेरी अपील है मेरी अपील है मेरी अपील है विपक्स के सदस्यों को कि आप दिल्ली की सोचे एलाइंस की मद सोचे एलाइंस से फाइदा नहीं होने वाला है एलाइंस होने के बाद भी पून बहुमत से नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री बनने वाले है इसलिए इसलिए एलाइंस के कारण जन्ता के हीतों की बली मत चड़ाइए जन्ता सब देख रही है एलाइंस करकर आप अगर ऐसा सोते हो कि जन्ता का विश्वास हासिल कर दिया जाएगा जन्ता का विश्वास आपको मिला था मगर जीस तरह से दस साल यूपीए ने सासन चलाया बारा लाक करोड के गपले घोटाले करे किसलिए आज वहां बैठे है और मैं फीर से कहना चाहता हूं दिल्ली सरकार के दिल्ली सरकार के गपले घोष्टाले ब्रश्टाचार को प्रचिन रूप से एलाइंस की गरज के कारण मदद कर रहे हो पूरा देश देख रहा है और पूरा देश चुनाव में इसका हिसाब किताब करेगा मानवर मैंने ये सदन के सामने रखा है बिल्को मेरा सभी से निवेदन है कि एलाइंस के मद्य नजर इस पर अपना अभिप्राएं न करे देश के और राददानिक छेत्र के भले के लिए निट्यालिटी से बात करे और वैसे भी मैं बता देता हूं विशेश कर कॉंग्रेस पार्टी वालों को कि ए बिल पारित होने के बाद वो एलाइंस में आपके साथ आने वाले नहीं है तो जो सच है वो करिए इतना अपील कर गए यही बात के समब को